दोस्तों, अगर आपके पास Demate Account नहीं है तो आप फ्री में अपस्टॉक्स का Demate Account खुलवा सकते हो। और Demate Account खोलने के लिए आपको सबसे पहले आना होगा इस पेज पर। इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करोगे डायरेक्टली इसी पेज पर पहुंच जाओगे। ठीक है, यहाँ पर आने के बाद आपको अपनी डिटेल भरनी है। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना होगा और साइन इन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके इस नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आप यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना छः डिजिट का पिन कोड बनाना होगा। ये पिन कोड आपको आगे चलकर लॉगिन करने में हेल्प करेगा। ठीक है, तो जो भी पिन कोड आप यहाँ पर बनाएंगे उस पिन कोड को आप कहीं पर लिख के रख लें ताकि आप भूलें ना। ठीक है, इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी कुछ डिटेल डालनी होगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप येस या नो अपने हिसाब से कर लेना। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कंसेंट देना होगा और सबमिट पे क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर I want stock for free इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना साइन करना होगा। आप माउस की मदद से यहाँ पर अपने साइन कर दीजिए और साइन आप अपने पैन कार्ड को देखकर ही करें। जैसे भी साइन आप करते हो वैसे साइन कर देना। ठीक है, हल्का सा ऊपर नीचे होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर आपको साइन अपने हाथ से ही करने पड़ेंगे। ठीक है, माउस की हेल्प से। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से कंटिन्यू करना है और यहाँ पर अब आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना होगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके इस नंबर पर जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर कंटिन्यू कर देना आपको। इसके बाद अलाउ कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर अलाउ करना है और यहाँ पर आपको दोबारा से कंटिन्यू करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी फ़ोटो को वेरीफाई करना होगा। आपका जो कैमरा है, चाहे आप मोबाइल में फॉर्म भर रहे हो, चाहे आप Laptop में फॉर्म भर रहे हो या फिर चाहे कंप्यूटर में फॉर्म भर रहे हो, उसका कैमरा ओपन हो जाएगा। आपको कैमरे के आगे खड़ा होना है और कैप्चर पर क्लिक करना है। ठीक है, आपको यहाँ पर सही फ़ोटो ही क्लिक करनी है। आप अच्छी खासी रोशनी कर लेना पहले, उसके बाद फ़ोटो क्लिक करना। ठीक है, यहाँ से आपकी केवाईसी वगैरह हो जाएगी। इसके बाद कैप्चर, इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको कंटिन्यू करना है। इसके बाद यहाँ पर एक बार फिर से कंटिन्यू करना है।
इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नो पर क्लिक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हो अपने इस Demate Account में तो आप ऐड कर सकते हो। अगर आप इसको बाद में करोगे तो simply I will do later पे क्लिक कर देना और कंटिन्यू पे क्लिक करना, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ई साइन करना होगा, यानी कि आपके जो आधार कार्ड है उसके थ्रू आपका वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर e sign with Aadhaar OTP इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए डाउनलोडिंग लिखा आएगा, आपको वेट करना है और इस पेज को आप काटना मत, ना ही बैक करना, ठीक है। जब डाउनलोडिंग आपके हंड्रेड परसेंट हो जाएगी उसके बाद आपके सामने ये पेज आएगा, यहाँ पर आपको ई साइन नाउ इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको कंसेंट देना है और प्रोसीड टू ई साइन इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपने आधार कार्ड का नंबर और ऊपर कंसेंट देना है। इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपके इस नंबर पर जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, मतलब जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लगा हुआ है, उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को डालना है और सबमिट ओटीपी पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा जो ओटीपी था वो वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर दोबारा से e sign with Aadhaar OTP पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा काम पूरा हो चुका है, ठीक है। ऊपर देखिए लिखा हुआ है, जो हमारे एप्लीकेशन का स्टेटस है वो लिखा हुआ है कि तीन दिन लगेगा, हमें तीन दिन वेट करना होगा और तीन दिन के अंदर ही हमारी जो केवाईसी वगैरह है और जो उनका प्रोसेस है वो पूरा हो जाएगा। जैसे ही सब कुछ सही होगा, मतलब कि जैसे ही आपकी वेरिफिकेशन हो जाएगी वैसे ही आपको कांटेक्ट किया जाएगा, आपको मेल आ सकती है, आपको मैसेज आ सकता है, ठीक है, आपको कॉल भी आ सकता है, ठीक है। जैसे ही आपका पूरा काम हो जाएगा वैसे आपको कांटेक्ट किया जाएगा और उसके बाद आपका अकाउंट खुल जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप अकाउंट का यूज़ अपने मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हो या ऑनलाइन भी कर सकते हो। और जहाँ पर आपसे सिक्स डिजिट का पिन कोड मांगा जाएगा वहाँ पर आप वही वाला पिन कोड डाल देना जो आपने बनाया था, ठीक है। फिलहाल आप नीचे डाउनलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके डाउनलोड अपना डॉक्यूमेंट देख सकते हो कि आपने क्या क्या भरा था और ये एक तरह से केवाईसी फॉर्म हो जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी सारी डिटेल आ जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो ये था पूरा तरीका ऑनलाइन अपस्टॉक में Free Demate Account खुलवाने का। यहाँ पर आपका एक रुपया भी नहीं लगा और मुश्किल से पाँच मिनट में ये काम हो गया, ठीक है। अगर नेट की स्पीड अच्छी होगी, आपके डॉक्यूमेंट सब ओके होंगे तो आपका काम भी पाँच मिनट के अंदर हो जाएगा। दोस्तों इस video को यहीं ख़त्म करता हूँ। अगर आपको कहीं दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में WhatsApp पर, Instagram पर, Twitter पर कहीं पर भी मुझे बता सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। video अच्छी लगती है तो लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Take care, good bye.